जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, पुत्रदा एकादशी साल में दो बार आती है। एक तो सावन महीने के शुक्ल पक्ष की एकादशी तथा दूसरी पौष माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी। सावन की पुत्रदा एकादशी का व्रत संतान प्राप्ति तथा संतान की समस्याओं के निवारण हेतु किया जाता है। सावन की पुत्रदा एकादशी को विशेष फलदायी माना जाता है। इस व्रत को करने से संतान संबंधी हर चिंता और हर समस्या का अंत हो जाता है। तो आज हम आपको इस वीडियो में यही बताने जा रहे हैं कि साल 2022 में श्रावण पुत्रदा एकादशी का व्रत कब रखा जाएगा और इसकी पूजा का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा। इसके अलावा हम आपको बताएंगे कि श्रावण पुत्रदा एकादशी के व्रत का पारण किस समय किया जाएगा और इसकी संपूर्ण पूजा विधि क्या है। इसके अलावा ये भी बताएंगे कि श्रावण पुत्रदा एकादशी के दिन ऐसे कौन से काम हैं जो आपको भूल कर भी नहीं करने चाहिए, अन्यथा आपको व्रत का फल नहीं मिलता है। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel world best magic को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, सावन के महीने के शुक्ल पक्ष की एकादशी को श्रावण पुत्रदा एकादशी का व्रत रखा जाता है। इस दिन व्रत रखने से संतान की प्राप्ति होती है। इस दिन निर्जला व्रत रखना उत्तम माना जाता है। पुत्रदा एकादशी के व्रत के दिन एक बूंद भी पानी नहीं पीना चाहिए। हालांकि यदि आप निर्जला व्रत नहीं रख सकते तो फिर फलाहारी व्रत भी रख सकते हैं। इस दिन भगवान विष्णु जी के साथ साथ लड्डू गोपाल यानी बाल गोपाल की पूजा करना श्रेष्ठ रहता है। इस दिन जो भी जातक व्रत रखता है या पुत्रदा एकादशी की कथा सुनता है, उसकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं और साथ ही पुत्र रत्न की प्राप्ति होती है। अगर संतान प्राप्ति की इच्छा से ये व्रत कर रहे हैं तो हो सके पति पत्नी दोनों को इस दिन जोड़े से व्रत रखना चाहिए, इससे श्रेष्ठ फल मिलेगा। साथ ही व्रत के प्रभाव से योग्य संतान की प्राप्ति भी होगी। दोस्तों, श्रावण पुत्रदा एकादशी व्रत के कुछ खास नियम भी हैं जिनका व्रती को ध्यान रखना चाहिए। संतान की कामना हेतु जो लोग व्रत करते हैं उन्हें भगवान विष्णु जी के साथ साथ बाल गोपाल की पूजा जरूर करनी है। और यदि आप निर्जला व्रत नहीं रख पा रहे हैं तो फलाहार या जल पीकर भी उपवास रख सकते हैं। और जो व्यक्ति एकादशी का व्रत करता है उसको दसवीं तिथि से ही व्रत के नियमों का पालन करना जरूरी है।
उस दिन सूर्यास्त के बाद भोजन नहीं करना चाहिए। दसवीं तिथि को एक ही समय सिर्फ सात्विक भोजन करना चाहिए और ब्रह्मचर्य का पूर्ण पालन करना चाहिए। इसके अलावा व्रत के एक दिन पहले से ही भूमि पर शयन करना चाहिए और एकादशी के दिन झूठ बोलने और बुराई करने से बचना चाहिए। दोस्तों, दसवीं को रात में शहद, चना, साग, मसूर की दाल और बैगन व पान भी नहीं खाना चाहिए। इसके अलावा दसवीं और एकादशी के दिन मांस मदिरा का सेवन भी नहीं करना चाहिए। एकादशी तिथि के दिन चावल खाना भी निषेध होता है। भले आप व्रत रखें या ना भी रखें, तब भी आपको इस दिन चावल का सेवन नहीं करना चाहिए। इस दिन किसी भी तरह का नशा और जुआ आदि भी नहीं खेलना चाहिए। दोस्तों, एकादशी और दसवीं को मांग कर किसी से खाना नहीं खाना चाहिए, अर्थात दूसरे के घर का भोजन नहीं करना चाहिए। पुत्रदा एकादशी व्रत में व्रती को पूरी रात भगवान विष्णु जी की पूजा, मंत्र जाप और उनकी भक्ति में ही गुजारना चाहिए। इसलिए इस दिन रात में भूल कर भी सोना नहीं चाहिए। दोस्तों, एकादशी के दिन किसी का अपमान या निरादर ना करें, चाहे वो बड़े बुजुर्ग हों या कोई बच्चा। चलिए अब जानते हैं कि श्रावण पुत्रदा एकादशी की पूजा विधि क्या रहेगी। दोस्तों, व्रती को इस दिन सुबह प्रातःकाल जल्दी उठना है, उसके बाद स्नान आदि करना है। हो सके तो गंगा स्नान करें या घर पर ही अपने नहाने वाले पानी में थोड़ा गंगा जल मिलाकर स्नान करें। इसके बाद स्वच्छ वस्त्र धारण करें। हो सके तो आप इस दिन पीले रंग के वस्त्र धारण करें और विष्णु जी का स्मरण करके मन में व्रत का संकल्प लें। अब आप घर के मंदिर में श्री हरि विष्णु जी के साथ साथ बाल गोपाल की भी पूजा करें। अब भगवान को स्नान कराएं और उन्हें वस्त्र पहनाएं। अब उन्हें रोली, चंदन, पीले पुष्प आदि अर्पित करें। नैवेद्य और फलों का भोग लगाएं। इस दिन आप पंचामृत का भोग लगा सकते हैं। ध्यान रहे कि विष्णु जी को तुलसी अति प्रिय है, इसलिए भोग प्रसाद में तुलसी जरूर शामिल करें। साथ ही आप मौसमी फल या तिल का प्रयोग भी जरूर करें। इसके बाद धूप दीप जलाएं और श्रावण पुत्रदा एकादशी की व्रत कथा पढ़ें और इसके बाद आरती करके विधिवत पूजा को संपन्न करें। फिर आप रात्रि जागरण करें। फिर अगले दिन प्रातःकाल यानी द्वादशी को सुबह उठकर स्नान आदि करके भगवान विष्णु जी की पुनः पूजा करें और ब्राह्मणों को भोजन कराकर यथाशक्ति दान दक्षिणा देने के बाद ही अपने व्रत का पारण करें। चलिए अब जानते हैं कि साल 2022 में श्रावण पुत्रदा एकादशी का व्रत कब रखा जाएगा। तो दोस्तों, श्रावण पुत्रदा एकादशी का व्रत 8 अगस्त 2022 दिन सोमवार को रखा जाएगा।
और एकादशी तिथि की शुरुआत 7 अगस्त 2022 की रात को ग्यारह बजकर पचास मिनट पर हो रही है और एकादशी तिथि की समाप्ति 8 अगस्त 2022 की रात को 9 बजे हो जाएगी। और व्रत पारण करने का शुभ समय 9 अगस्त 2022 की सुबह पाँच बजकर सैंतालीस मिनट से लेकर सुबह आठ बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगा। और पारण के दिन द्वादशी समाप्त होने का समय 9 अगस्त 2022 की शाम को पाँच बजकर पैंतालीस मिनट पर रहेगा। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें। और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।